नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Abhi Creations में। दोस्तों, पहले मैंने आपको नंदन पहाड़ के वीडियो को दिखाया था कि कैसे तैयारी चल रहा था और ये आप देख सकते हैं नंदन पहाड़ का। अब मैं आपको वो जगह दिखाएंगे कि नंदन पहाड़ के अलावे भी और कांवरिया के रहने के लिए, ठहरने के लिए और भी कहाँ कहाँ इंतज़ाम किए जाते हैं और शिविर लगाए जाते हैं, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको टावर चौक के पास जो आर्मित्रा प्लस टू स्कूल है वहाँ पे दिखाते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आर्मित्रा प्लस टू स्कूल है और अगर आप सावन में आए होंगे तो आपको पता होगा कि ये जो स्कूल है, स्कूल के अंदर एक कैंपस के अंदर एक बना हुआ रहता है पंडाल, जो कि कांवरियों के लिए यहाँ पे शिविर लगाए जाते हैं और मुफ्त में हर चीज़ मिलता है, जैसे खाना वगैरह, रहने के लिए सारी चीज़। तो आज हम लोग यहीं पे आए हुए थे कि देखते हैं कि आर्मित्रा में इस बार क्या व्यवस्था लगाया गया है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो किसी प्रकार से कोई भी पंडाल नहीं बनाया गया है और यहाँ पे बहुत बड़ा पंडाल बनता था और मनोरंजन के लिए कांवरियों के लिए के यहाँ पे बोल सकते हैं सांस्कृतिक कार्यक्रम भी कराए जाते थे, जो कि इस बार देखने को नहीं मिल रहा है। <coughs> अब आगे मैं आपको ले चलता हूँ, आगे हमारे आर एल सराफ स्कूल है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये हम आपको आर्मित्रा को दिखाएं। अब बस पास में ही टावर चौक है, अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देख सकते हैं टावर चौक है और इधर से ही हम लोग आगे जाने वाले हैं। अभी कुछ ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है, लेकिन टावर चौक में ये जो है आपको रेलिंग दिख रहा है, ये सबको कलर वगैरह कर रहा है ताकि देखने में अच्छा लगे। और श्रावणी मेला है तो हर व्यवस्था को सही तरीके से दिखाया जा रहा है। तो चलिए आगे चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि आर एल सराफ पे क्या व्यवस्था है, क्योंकि मैं भी एक बार भी नहीं गया हूँ और फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ, क्योंकि दिखाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग अगर आते हैं तो इधर भी ठहर सकते हैं। अभी तो नहीं तैयारी हुआ है, लेकिन अगर तैयारी होता तो मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। और श्रावणी में यहाँ पे जो एलईडी लगा है, यहाँ पे आपको मंदिर से रिलेटेड सारे वीडियो दिखेगा और राज्य में क्या चल रहा है वो सारे वीडियो यहाँ पे देखने को मिलेगा। और बस यहाँ पे बगल में एक हॉस्पिटल था जो भी बंद हो गया, जो कि दूसरी जगह चले गया, सदर हॉस्पिटल। लेकिन श्रावणी मेला में यहाँ पे इमरजेंसी के लिए हॉस्पिटल चालू रहता है, जो जहाँ पे एलईडी लगा था जो मैंने आपको दिखाया। लेकिन अभी जो है सदर अस्पताल जो हमारे किन्हीं अन्य जगह को ले गया है, जो पुराना अस्पताल जहाँ पे था वहाँ पे ले गया है, ठीक है। तो ये हम लोग देख सकते हैं अभी हम लोग टावर चौक से जाएंगे, ये आर एल सराफ, ठीक है, और वहाँ पे हम दिखाएंगे। अभी जस्ट यहाँ पे बगल में एक आपको कोलकाता बाज़ार मिलेगा राइट साइड में। और ये देख सकते हैं ये हमारा बैजू मंदिर गली है, ठीक है। तो इस गली इस गली से भी अगर आप जाके जा सकते हैं आप बाबा बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर बहुत ही शॉर्ट पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ नहीं हमको दिखाना आर एल सराफ, तो आर एल सराफ हम लोग पहुँचते हैं। ये देख सकते हैं आर एल सराफ उच्च विद्या माध्यमिक विद्यालय है, ठीक है। और मैं यहाँ से टेंथ पास आउट किया हूँ। तो हम लोग जब सावन आता तो एक महीने के लिए हम लोग को छुट्टी मिल जाता था, लेकिन बारह साल के बाद फिर मैं इस स्कूल पे आया हूँ। बारह नहीं बोल सकते, दस साल के बाद। 2012 में मैं पास आउट हुआ था और 2022 में फिर इस कैंपस में आ रहा हूँ। तो ये देख सकते हैं ये कैंपस में पंडाल वगैरह बना हुआ रहता था सामने भी, लेकिन इस बार नहीं बनाया हुआ है। मैं भी हो सकता है कि पीछे बनाया होगा। और बहुत दिन स्कूल बंद होने की वजह से इस बार फिर स्कूल चालू हुआ है, तो इसलिए इधर कुछ व्यवस्था नहीं दिया गया है। देख सकते हैं काफ़ी घास वगैरह हो गया है और काफ़ी साफ़ सुथरा रहता था। तो वो जो हम लोग जब पढ़ाई करते थे उस समय कुछ अलग ही यहाँ पे एक अनुशासन रहता था। और अभी पता नहीं क्या कैसा है, क्योंकि लॉकडाउन के बाद ये स्कूलें खुला हुआ है, तो इतना बहुत ज़्यादा झाड़ी वगैरह देखने को मिल रहा है। तभी हम लोग इतना गंदगी नहीं रहने देते थे, काफ़ी हम लोग साफ़ सुथरा भी करते थे, प्यून वगैरह भी रहता था। तो ये है हमारे अभी सावन में तैयारी इस स्कूल के कैंपस के अंदर। बेसिकली अगर कुछ नहीं भी तैयारी हुआ फिर भी यहाँ पे सावन में हमको लगता है कि ऐसे भी बहुत सारा जो है जो आते हैं यात्री ऐसे बैठते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो दिया जाता है ना, जो आर्मी है, जितने भी फोर्स वगैरह रहते हैं, वो सब के लिए रहने के लिए स्कूल सब दिया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली रूम वगैरह सारा मिल जाएगा और बाहर में जो कैंपस है खाली रहता है, थोड़ा पंडाल वगैरह बना दिया जाता था, लेकिन इस बार नहीं बनाया गया। सिर्फ आर्मी जो फोर्स रहते हैं उसके लिए रहने के लिए यहाँ पे व्यवस्था दिया जाता है। और कुछ कुछ बोल सकते हैं आ, ये भी रहते हैं आपका यात्री भी। अब मैं इनके पीछे ले चलता हूँ, ठीक है, जो कि इस ये देखिए बाएं साइड में के के स्टेडियम है, जो हमारे स्टेडियम में भी काफ़ी तैयारी चलता था, लेकिन अभी स्टेडियम में उस तरह का कोई तैयारी नहीं दिया दिखाया गया। सिर्फ स्टेडियम अभी जैसे है वैसे है, क्योंकि बच्चों को खेलने के लिए वो जगह छोड़ दिए हैं। और ये मेरे जो स्कूल है आर एल सराफ, उसके पीछे के हिस्से हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ बना हुआ दिख रहा है, यहाँ पे पंडाल बन रहा है। अगले हिस्सों पे नहीं बनाया जा रहा था, लेकिन पिछले हिस्सों में बनाया जा रहा है, ये हम लोगों को देखने को मिला। और आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जाके। ये यहाँ पे हम लोग खेलते थे क्रिकेट वगैरह जो भी छुट्टी टाइम है, लेकिन अभी इस ये देख सकते हैं इस कैंपस में बनाया जा रहा है पंडाल, जो यात्री के लिए रहेंगे और साथ ही जो आर्मी होंगे, जो भी फोर्स होंगे, बी एस एफ या तो पुलिस वगैरह उनके लिए रहने के लिए व्यवस्था होगा। यहाँ पे बहुत सारे टॉयलेट वगैरह भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो आज मैं इतना ही दिखाया कि कहाँ पे क्या है, और मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि जो बस स्टॉप जो बन रहा है, जो बाहरी आ, आ रहे हैं, कहाँ पे उसको ठहरना है, वो मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा। आज मैं वही कवर करने के लिए जाऊंगा, फिर मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और चैनल पे न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और किसी तरह का और भी समस्या है तो आप हमसे बातें कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए आज इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye.